छात्रों, तुमने आज रक्त समूह, रक्तदान, तो रक्त की रचना और उसका कार्य समझने के बाद आपको पता चला ही होगा कि किसी व्यक्ति का जीवन खतरे में आ सकता है यदि उसके शरीर से बहुत रक्त बह गया हो। कई रोगों के इलाज के समय रक्त और उसके घटकों की आवश्यकता रोगी को होती है। पहले जमाने में चोट खाने के अथवा सर्जरी होने के बाद भयानक रक्तस्राव के कारण रोगी मर जाते थे। इसी कारण रक्त आधान का जन्म हुआ। रोगी के शरीर में रक्त चढ़ाकर डॉक्टर ने रोगियों की जान बचाने का प्रयास किया। पहले पूरा रक्त चढ़ाया जाता था, किंतु आधुनिक वैद्यकीय इलाज में
अब रक्त के कुछ महत्वपूर्ण आवश्यक घटकों को ही जरूरतमंद के शरीर में डालकर उनकी आपूर्ति की जाती है।
रक्त आदान की आवश्यकता सर्जरी के समय और एनीमिया, थैलासीमिया, कर्क रोग इत्यादि के लिए होती है। इस प्रक्रिया के लिए स्वस्थ व्यक्ति का रक्त लिया जाता है। इस व्यक्ति को दाता कहते हैं और जिसे रक्त चाहिए उसे रक्त ग्राहक कहते हैं। रक्त जमा करने के लिए एक विशिष्ट मार्ग, तरीका है। अब मेरा प्रश्न यह है कि क्या हर कोई रक्तदान कर सकता है? नहीं। तो हम देखेंगे कि कौन रक्तदान नहीं कर सकता है। एक, बहुत कम वजन वाला अशक्त व्यक्ति। दो, पिछले तीन सालों में मलेरिया से त्रस्त व्यक्ति। तीन, निरंतर दवा लेने वाले व्यक्ति। चार, एड्स, रक्त का कर्करोग, एनीमिया, मधुमेह, पीलिया इत्यादि से त्रस्त व्यक्ति। पांच, गर्भवती महिला व स्तनपान कराने वाली माताएं। छह, दारू अथवा ड्रग्स का सेवन करने वाले व्यक्ति। हमारे देश में व्यक्ति स्वस्थ हो तब ही वो तीन महीने के अंतर में रक्तदान कर सकता है।
एक समय में एक यूनिट यानी 350 मिलीलीटर रक्त रक्तदाता दान कर सकता है।
रक्त आदान के समय कभी-कभी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जैसे कि दाता नहीं होता अथवा रोगी को बड़ी मात्रा में रक्त चाहिए होता है। ऐसी परिस्थिति में रक्त बैंक से रक्त लिया जाता है। रक्त बैंकों में विशिष्ट पद्धति से निरोगी व्यक्ति के शरीर से रक्त निकाला जाता है और रखा जाता है। आजकल रक्त रखने के बाद उसके घटक जैसे कि प्लाज्मा, रक्त कोशिकाएं अलग करके संग्रहित की जाती हैं।
लेकिन छात्रों, क्या आपको पता है कि रक्त ग्राहक किसी भी रक्तदाता से रक्त का स्वीकार नहीं कर सकता?
दाता और ग्राहक का रक्त समूह मिलना चाहिए।
मानव में रक्त के मूल घटक समान होने के बावजूद भी कुछ अंतर होता है। रक्त में कुछ विशिष्ट प्रथिन होते हैं, जैसे कि एंटीजन, एंटीबॉडी। एंटीजन आरबीसी के पृष्ठभाग पर तो एंटीबॉडीज प्लाज्मा में होते हैं। इसके आधार पर चार मुख्य मानव रक्त समूह ए, बी, ए, बी और ओ बनाए गए हैं। इसका आविष्कार कार्ल लैंडस्टीनर नाम के वैज्ञानिक ने किया था। इस काम के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। मुख्य रक्त समूह के साथ ही एक आरएच फैक्टर होता है। आरबीसी के पृष्ठभाग पर एक प्रोटीन होता है। यदि ये प्रोटीन मौजूद है तो व्यक्ति आरएच पॉजिटिव है और यदि मौजूद नहीं है तो वो आरएच नेगेटिव है। ज़्यादातर लोग आरएच पॉजिटिव होते हैं, लेकिन कुछ लोग आरएच नेगेटिव वाले होते हैं। अब तुम्हें पता चल सकता है कि तुम्हारा रक्त समूह कौन सा है और ये भी चेक कर सकते हो तुम आरएच पॉजिटिव हो या आरएच नेगेटिव हो। दोस्तों, कुटुंब के सदस्यों को भी रक्त समूह चेक करने के लिए प्रवृत्त करो। इन चारों रक्त समूहों में से ओ समूह का रक्त अन्य सभी समूह वाले रक्तों को दिया जा सकता है। तो ए बी समूह के रक्त वाले व्यक्ति सभी से रक्त ले सकते हैं, इसीलिए ओ रक्त समूह को सार्वभौम दाता कहते हैं। तो ए बी इस रक्त समूह को सार्वभौम ग्राहक कहते हैं। आर एच निगेटिव के रक्त समूह का दाता मिलना बहुत कठिन होता है, उसमें भी A B R H negative बहुत असामान्य है। अपने दोस्तों और परिजनों को रक्त समूह चेक करने के लिए कहो। इसकी जानकारी पर उनका वर्गीकरण अलग समूह में करो। ये जानकारी अपने पास रखो। वैद्यकीय आपातकालीन स्थिति में ये बहुत उपयोगी साबित हो सकती है।
सारांश।
चार मुख्य मानव रक्त समूह ए, बी, ए, बी और ओ बनाए गए हैं। मुख्य रक्त समूह के साथ ही एक आरएच फैक्टर होता है। आरबीसी के पृष्ठभाग पर एक प्रोटीन होता है। यदि ये प्रोटीन मौजूद है तो व्यक्ति आरएच पॉजिटिव है और यदि मौजूद नहीं है तो वो आरएच नेगेटिव है। ओ समूह का रक्त अन्य सभी समूह वाले रक्तों को दिया जा सकता है। तो ए बी समूह के रक्त वाले व्यक्ति सभी से रक्त ले सकते हैं, इसीलिए ओ रक्त समूह को सार्वभौम दाता कहते हैं। तो ए बी इस रक्त समूह को सार्वभौम ग्राहक कहते हैं। रक्त बैंकों में विशिष्ट पद्धति से निरोगी व्यक्ति के शरीर से रक्त निकाला जाता है और रखा जाता है। पहले पूरा रक्त चढ़ाया जाता था, किंतु आधुनिक वैद्यकीय इलाज में रक्त के घटक दिए जाते हैं।